मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहूंगी हमारे प्रधान मंत्री मोधी जी ने मेरे पती को जेल पे डाल दिया क्या प्रधान मंत्री जी ने सही किया क्या आप सब मानते हैं कि केजरिवाल जी एक सचे देशभग और इमानदार इंसान है क्या आप मानते हैं कि केजरिवाल जी एक सचे देशभग और इमानदार इंसान है ये बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि केजरिवाल जी जेल में है इन्हें इस्तीफा देना चाहिए क्या केजरिवाल जी को इस्तीफा देना चाहिए क्या उन्हें इस्तिफा देना चाहिए केजरीवाल जी को इन्होंने गिरस्तार कर लिया आपके केजरीवाल शेर है शेर ये ये ज़्यादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे करोर और लोगे क्यों दिल में बचते हैं केजरीवाल जिस बहादरी और सहाथ से वो देश के लिए लड़ रहे हैं कभी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक freedom fighter थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन्ग में भी केजरिवाल जी को शायद भारत मा के संघर्ष के लिए भेजा है अब मैं आपको केजरिवाल जी का संदेश पढ़कर सुनाऊंगी मेरे प्यारे भारत वासियों जेल से आप सब अपने इस बेटे अपने भाई का प्रनाम स्विकार कीजिए मैं आज आपसे वोट नहीं मांग रहा आने वाले चुमनाओं में मैं आपसे किसी को हराने या जिदाने की बात भी नहीं कर रहा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को एक बड़ा भारत बनाने के लिए सिहोग मांता हूं 140 करोड भारत बासियों को एक नया भारत बनाने के लिए अमंतरित करता हूं भारत एक महान देश है हमारी संस्कृति कई हजार वर्ष पुरानी है भगवान का दियस सब कुछ है भारत में फिर भी हम पिछडे क्यों है हमारे लोग अंपर क्यों है गरीब क्यों है मैं यहां जेल में हूँ यहां काफी समय सोचने के लिए मिलता है रात को तूट तूटके नींद आती है भारत मा के लिए सोचता हूँ भारत मा बहुत दुखी है भारत मा दर्द में है दर्द से करा रही है जब महगाई की वज़े से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं नसीब नहीं होती तो भारत मा को बहुत दुख होता है जब भारत मा के बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं मिलती 75 साल बाद भी सही इलाज के बिना लोग मर जाते हैं तो फारत मा वेबस और लचार महसूस करती है। जब देश के कई हिस्सों में लंबे लंबे पावर कट होते हैं, सरके तूटी हैं, 75 साल बाद भी हालत खराब हैं, तो मां को बहुत पीड़ा होती है। उस पर जब कुछ नेता सुभा शाम लच्छेधार भाशन देते हैं, शानों शौकत की जिन्दगी जीते हैं, अपने तोस्तों के साथ मिलकर देश लुटने में लगे हैं, तो भारत मा को बहुत गुस्सा आता है। ऐसे लोगों से भारत मा को सक्थ नकुड़ाते हैं, आईए, मिलकर एक नया भारत बनाते हैं, एक सो चालीस करोर लोगों के सपने का भारत, एक ऐसा भारत जहां हर इंसान को भर पेट खाना मिलेगा, हर हाथ को काम मिलेगा, कोई बेरोजगा नहीं होगा, कोई गरीब नहीं होगा, कोई अंतर नहीं होगा, हर बच्चे को अच्छी सिख्षा मिलेगी, चाहे वो अमीर का बच्चा हो या गरीब का, हर भी मिमार को अच्छा इलाज मिलेगा, चाहे वो अमीर हो या गरीब, देश के कोने कोने में 24 घंते बिजली होगी देश के हर गाह में शांदार सडके होगी एक ऐसा धारत होगा जो पूरे विश्व में सिख्षा का केंदर होगा